मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे PGIMER काउंसलिंग 2021 जो अपडेट है, यानी बीएससी नर्सिंग फोर ईयर और बीएससी नर्सिंग पोस्ट बेसिक दोनों के लिए। यहाँ पर जो बात निकल के आई, रिजल्ट कल आ गया था, आप सभी लोगों ने देख लिया होगा किसका सिलेक्शन हुआ किसका नहीं हुआ। जिसका हुआ उसे बहुत बहुत बधाई। और अब बात करते हैं अगले स्टेप की, क्योंकि अब आपको डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं, मेडिकल टेस्ट, डॉक्यूमेंट्स कैसे आप भेजेंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इन सभी पूरी की पूरी एक एक स्टेप की प्रक्रिया को हम धीरे-धीरे करके इस पूरे वीडियो में समझेंगे और किन ऐप का इस्तेमाल कर पाएंगे जिससे हम डॉक्यूमेंट्स को बढ़िया सा क्रॉप कर पाएँ और चीज़ों को बेहतर कर पाएँ। तो आइए शुरू करते हैं एक एक स्टेप को। देखिए, ये आपका लेटर है, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप डायरेक्टली वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। रिजल्ट आप सभी ने देख लिया होगा। अब देखिए, counselling for BSc nursing course, इसमें सीधा सा लिखा हुआ फर्स्ट काउंसलिंग है, सेकंड काउंसलिंग भी होने के पूरे चांसेस हैं, वो भी होगी। अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं, पहले इन्होंने लिखा है इसमें कि BSc nursing four year, BSc nursing post basic scheduled कर दी गई है। कब से, एक एक चीज़ को समझना है, आप स्किप ना करें। और यहाँ 20 अगस्त 2021 को ये प्रस्तावित है, ये ऑफलाइन होगी, इसमें आपको वहाँ जाके प्रेजेंट होना है। पहली बात क्लियर हो गई होगी। साढ़े दस बजे से पहले आपको वहाँ पहुँच जाना है उनके ऑडिटोरियम में। अब बात कर लेते हैं दूसरी चीज़, उनका एड्रेस दिया है, एड्रेस आपको पता है। ये कट ऑफ नीचे दिए गए हैं, सारे के सारे यहाँ कट ऑफ दिए गए हैं। आपने सभी ने कट ऑफ देख लिए होंगे, जिनका इन कट ऑफ के ऊपर है उनका सिलेक्शन हो गया है उनके लिए। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ इन्होंने मेंशन किया है कि द क्वालिफाइंग कैंडिडेट्स विद जो अबव मेंशन किया गया है कट ऑफ, उसी के अकॉर्डिंग उन्हें यहाँ पर आना है। तो अब देखिए क्या क्या करना है आपको। सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स आपको कौन-कौन से ले जाने हैं। तो एक आपको हाई स्कूल की अपनी मार्कशीट, हाई स्कूल की मार्कशीट की जो है आपके पास ओरिजिनल हो, फिर उसके बाद टेन प्लस टू यानी इंटर का ओरिजिनल हो। अगर आपने कास्ट सर्टिफिकेट लगाया है वहाँ पर तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, यानी तीन सर्टिफिकेट्स आपके पास हो गए। एक आप आईडी कार्ड भी रखिए, यानी आधार रख सकते हैं, पैन कार्ड रख सकते हैं, जो भी आपका वोटर आईडी है, जो भी आपके पास आधार कार्ड है वो आप Aadhaar, Aadhaar card, voter ID, PAN card, जो भी आपके पास आइडेंटिटी कार्ड है वो आप रख सकते हैं। इतनी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर बात करते हैं अगला, यहाँ सीधा सा मतलब इन्होंने कहा कि ये इनकी जो प्रिंट आउट है, आपका जो परसेंटाइल का प्रिंट आउट है, जो आपने रिजल्ट का प्रिंट आउट निकाला है वो एक वो ले लीजिए, एक आपने जो फॉर्म भरा था वो ले लीजिए, एप्लीकेशन ऑनलाइन जो फॉर्म भरा था वो हो गई, दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ आपके पास हो गई, यहाँ पर हम आपको मेंशन कर देते हैं। देखिए एक आपके पास हो गया यहाँ पर जो है रिजल्ट, जो रिजल्ट है वो हो गया पहली बात। फिर एप्लीकेशन फॉर्म जो आपने भरा था वो हो गया, दूसरी चीज़ हो गई। फिर उसके बाद कक्षा दस की यानी हाई स्कूल की और इंटर की मार्कशीट और सर्टिफिकेट हो गए। इतनी तीन चीज़ें हो गई आपके पास। चौथी चीज़ की बात हम क्या कर लेते हैं यहाँ पर कि चौथी चीज़ आपके पास होगी सर्टिफिकेट, जो रिजर्वेशन का सर्टिफिकेट होगा। तो ये चीज़ें आप सभी की फोटोकॉपी रख लीजिए या डायरेक्टली आपको वहाँ पर भेजना है in office of principal and National Institute of Nursing Education, या तो आप भेज दीजिए या फिर क्या करिए आप इस पर्टिकुलर मेल पर भेज दीजिए। अब मेल पर कैसे भेजेंगे, या तो आप इसकी पीडीएफ बना लीजिए, इन सारी जो आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी आप पीडीएफ बना लीजिए। पीडीएफ बनाने के बाद, फोटो खींच के पीडीएफ बनाने के बाद उन्हें ईमेल कर दीजिए। एडमिशन जो है, एडमिशन आपने देखा यहाँ पर admission T N I N nine at the Gmail dot com जो हमने बंद कर रखा है बॉक्स में, इस पे मेल कर देना है। अब हम आपको बता देते हैं, अभी हम बताएंगे लास्ट में कि कौन सा ऐप इस्तेमाल करेंगे जिससे इमेज से आप जो है पीडीएफ बना लेंगे, उसकी बात कर लेंगे। अभी हम प्ले स्टोर, गूगल के प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना भी सिखा देंगे। तो ये चीज़ हो गई। उसके बाद की हम बात यहाँ कर लेते हैं कि जो है जितने भी लोग यहाँ पर हैं उनको करना क्या है, उनको अपने साथ मास्क लगा कर जाना है, फेस मास्क पर लगा के जाना, maintain a social distancing is must. और एक चीज़ उन्होंने बताई यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने बजे उनको पहुँचना है। ऑडिटोरियम में सवा दस बजे पहुँचना है, हमने ऊपर बताया था कि साढ़े दस बजे से पहले पहुँच जाना है उनको, क्योंकि साढ़े दस बजे से काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। Selected candidates will be required to pay fees जो नीचे की तरफ प्रोवाइड कराई गई है। ये डॉक्यूमेंट्स यानी ये आपको फीस इतनी इतनी आप जिसमें है उसको लेके जाना है। और यहाँ पर बताया गया कि डीडी किसके नाम डिमांड ड्राफ्ट आपको बनवाना है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब मेडिकल टेस्ट की बात कर लेते हैं, तो मेडिकल टेस्ट का कहीं जिक्र नहीं है। एक हेल्थ सर्टिफिकेट्स जो बनते हैं एक नॉर्मल प्रोसीजर के तहत वो आपसे लिया जा सकता है, लेकिन उसे अभी मेंशन यहाँ पर इस काउंसलिंग लेटर में नहीं किया गया है। तो उसके लिए कोई आपको डरने की ज़रूरत नहीं, वो एक नॉर्मल प्रोसीजर होता है। वो सभी लोग उसके लिए किसी का फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता, किसी का जो है सिलेक्शन रिजेक्ट नहीं किया जाता है, तो उसके लिए कोई यहाँ पर आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप नॉर्मल तरीके से अपने डॉक्यूमेंट्स, हाई स्कूल, इंटर जो आपने फॉर्म भरा था वो, जो रिजल्ट आया है वो, एडमिट कार्ड आया है वो, इन सभी के आप फोटो खींचिए, मेल कर दीजिए। फिर उसके बाद काउंसलिंग के टाइम में आप इसे अपने पास अपनी फाइल में लगा के लेके जाना है। तो पहले इन सभी के फोटो खींचकर उसकी पीडीएफ बनाकर या डायरेक्टली ही इमेजेस के रूप में ही आप उसे मेल कर दीजिए, या डायरेक्टली पहुंचा सकते हैं तो डायरेक्टली पहुंचा दीजिए, जैसा आपको उचित लगे। यहाँ मेल दे दिया गया है इसीलिए कि आप उसे मेल कर दीजिए। मेल में आराम से उसे कंपोज करिए, टाइटल लिखिए, सब्जेक्ट लिखिए और पूरी चीज़ क्लियर लिखिए जिससे उसे पढ़ने में आसानी हो। और सारे डॉक्यूमेंट्स जो पीडीएफ बनाएंगे, इसलिए मैं पीडीएफ का जिक्र कर रहा हूँ बार बार, क्योंकि पीडीएफ जब बनाते हैं तो उसका प्रिंट आउट निकालना आसान होता है और उसमें साइज मिनिमाइज नहीं होता।
और क्लियरिटी बनी रहती है। तो इसलिए इसलिए पीडीएफ की हम बात बराबर कर रहे हैं। तो आइए अब पीडीएफ के बारे में भी हम समझ लेते हैं। आप देखिए ये आपका प्ले स्टोर है, आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर आप डालिए, लिखिए इमेज टू पीडीएफ। जैसे आप इमेज टू पीडीएफ यहाँ पर लिखेंगे तो आपको बहुत सारे सर्च करके वो ऑप्शंस देता है। देखिए एक यहाँ पर आपको ये आ, ऐप है, देखिए यहाँ पर हमारे में इंस्टॉल है। आप इसे करिए, काफ़ी ऐप कम एमबी का भी है ये, और ये आसानी से आप इससे बना सकते हैं किसी भी बिना किसी दिक्कत के। ऑफलाइन ये काम करता है, छोटा सा कम एमबी का ये ऐप है। इसमें डायरेक्टली आप बना सकते हैं, रिनेम कर सकते हैं, हर एक चीज़ आसानी से इसे इमेज टू पीडीएफ कन्वर्ट करके बना के अब उसे अटैच करके आप मेल कर दीजिए। अब अगर कोई क्वेरी आपकी बचती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, यथासंभव आपकी मदद की जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपका जो आपको जो वीडियो है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है आप तो इसे ज़रूर करें। एक बार हम पुनः आपको कट ऑफ के बारे में भी और बाकी चीज़ों के बारे में भी एक बार हम बता देते हैं। आपने टाइटल देख लिया था, डॉक्यूमेंट्स कैसे भेजें मोबाइल से, तो वो हमने बता दिया आपको, पीडीएफ बना के आप भेज सकते हैं। और मेडिकल टेस्ट होगा कि नहीं होगा तो वो नहीं, वो नॉर्मल प्रोसीजर के तहत एक हेल्थ सर्टिफिकेट सभी जगह लगता है, वो आपसे लिया जा सकता है। डॉक्यूमेंट कौन से लगेंगे इसके बारे में भी हमने बताया कि आपके पास एक बार रिकॉल करा देते हैं। पहली बात, पहला आपने जब फॉर्म भरा, स्टार्टिंग से लिए फॉर्म भरा उस वो, दूसरा आपको एडमिट कार्ड आया, फिर तीसरा आपका रिजल्ट आया, ये चीज़ें हो गई। फिर उसके बाद हाई स्कूल आपने किया, उसका हाई स्कूल मार्कशीट और सर्टिफिकेट या दोनों एक ही में होते हैं, वो जैसा आपका बोर्ड है उसके हिसाब से। फिर उसके बाद इंटर का भी मार्कशीट और सर्टिफिकेट हो गया। फिर उसके बाद आपका अगर कास्ट सर्टिफिकेट आपने लगाया है और आपने हैंडीकैप्ड का लगाया है तो वो, उसके साथ एक चीज़ आपको आईडी रखनी है, चाहे वो आधार हो, पैन कार्ड हो या वोटर आईडी हो, इनमें से कोई एक आप लेके रख सकते हैं। इतनी चीज़ें आपको सब चीज़ें एक साथ फ़ोटो खींच के मेल भी कर देनी है। यही सब ओरिजिनल लेके आपको 20 तारीख को जाना है। और यहाँ एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, जो डॉक्यूमेंट्स आपको भेजने हैं वो 13 तारीख से पहले भेज देने हैं। आप समझिए, यहाँ 13 तारीख से पहले 4 बजे के पहले आपको वहाँ सबमिट कर देने हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, क्योंकि इसके बाद आप सबमिट करेंगे तो उसका कोई आ, मतलब नहीं निकलेगा। तो उम्मीद करता हूँ अब आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, क्रिस्टल की तरह क्लियर हो गए होंगे। अगर अब भी कोई सवाल बचता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और जिनका सिलेक्शन हुआ उन्हें गुड लक, जिनका थोड़ा थोड़ा सा मार्जिन से रह गया है वो सेकंड काउंसलिंग का ज़रूर वेट करें, क्योंकि उनका सिलेक्शन भी लगभग तय है। तो मिलते हैं अगली इन्फॉर्मेशन के साथ, आपके अगले सवालों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।